दोस्तों नमस्कार। आज से हम लोग अर्थशास्त्र के नए सीरीज की शुरुआत कर रहे हैं। तो अर्थशास्त्र शुरू करने से पहले हमें जानने का प्रयास करते हैं कि हमें अर्थव्यवस्था के लिए कौन-कौन से बुक पढ़नी चाहिए। तो मैं आपको दो किताब सजेस्ट करूंगा। एक किताब है क्लास अलेवन का एनसीईआरटी का भारत का आर्थिक विकास, और एक किताब क्लास ट्वेल्थ का है समष्टि अर्थशास्त्र। ये दो किताब प्रत्येक स्टूडेंट को पढ़ना चाहिए जो अर्थव्यवस्था की समझ डेवलप करना चाहता है। इसे आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अर्थशास्त्र होता क्या है, अर्थशास्त्र में करते क्या हैं? तो अर्थशास्त्र वस्तुओं और सेवाओं के समाज में उत्पादन एवं वितरण का अध्ययन है। दो चीज है इसमें, उत-, वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन एवं वितरण का अध्ययन किया जाता है। Production and distribution of goods and services is known as economy या इकोनॉमिक्स। अर्थव्यवस्था इस बात का अध्ययन करता है कि दुर्लभ संसाधनों का आवंटन किस प्रकार किया जा रहा है या फिर किस प्रकार किया जाना चाहिए। विश्व की सभी अर्थव्यवस्था में तीन आधारभूत लक्षण पाए जाते हैं। पहला कि संसाधन सीमित होते हैं, प्रत्येक देश के पास संसाधन सीमित है। इसी कारण प्रत्येक अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं को उत्पादित करने की क्षमता भी सीमित होती है। और इच्छा की बात करें तो इच्छा आवश्यकता हमारी असीमित है, और जैसे जैसे सामाजिक विकास होता है इसमें और धीरे धीरे वृद्धि होती चली जाती है। और तीसरी विशेषता है कि हम हर एक संसाधनों का वैकल्पिक उपयोग कर सकते हैं, मतलब एक संसाधनों को अनेक उद्देश्यों के लिए उपयोग किया जा सकता है, लेकिन किसी संसाधन का उपयोग सभी उद्देश्यों के लिए एक साथ नहीं किया जा सकता। हम अलग-अलग समय पे उस वस्तु को अलग-अलग उद्देश्यों के लिए उपयोग कर सकते हैं। अब अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है जो करता क्या है, जो वस्तुओं सेवाओं के उत्पादन वितरण का अध्ययन करता है। अब सामाजिक विज्ञान के रूप में अर्थशास्त्र का संबंध मानव व्यवहार से है, अर्थात उपभोक्ता एवं उत्पादकों के रूप में मनुष्य के व्यवहार से। क्योंकि मानव के व्यवहार के सुनिश्चित अनुमान लगाना, भविष्यवाणी करना संभव नहीं है, इसलिए अर्थशास्त्र में फिजिक्स के नियम की तरह कोई भी नियम सुनिश्चित नहीं होते हैं।
ठीक है, तो अर्थव्यवस्था करता क्या है? तो अर्थव्यवस्था कोशिश करता है किस प्रकार संसाधनों का ऑप्टिमल एलोकेशन किया जाए, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन किया जाए। अब अर्थशास्त्र के दो ब्रांच हैं, इसे माइक्रो और macro, M I C R O तथा M A C R O. M I C R O micro, इसे हम लोग सूक्ष्म अर्थशास्त्र भी कहते हैं, और मैक्रो को लार्ज अर्थशास्त्र या फिर समष्टि अर्थशास्त्र भी कहते हैं, और माइक्रो को व्यष्टि अर्थशास्त्र। अब जो माइक्रो इकोनॉमिक्स तथा मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है? तो यदि हम किसी अर्थव्यवस्था में एक व्यक्ति के आर्थिक व्यवहार का अध्ययन करते हैं कि एक व्यक्ति की आय क्या है, एक फर्म का क्या उत्पादन हो रहा है, किसी वस्तु का मूल्य कितना है, जब हम एक एक वस्तु के एक एक चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं तो उसे कहते हैं हम लोग माइक्रो इकोनॉमिक्स। और जब हम समग्र आर्थिक व्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो उसे हम कहते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स। जैसे पूरे जीडीपी का बारे में पढ़ना या प्राइस लेवल के बारे में पढ़ना आदि आदि के बारे में। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा इंट्रोडक्शन अर्थव्यवस्था का। नेक्स्ट क्लास से हम लोग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, इकोनॉमिक ग्रोथ आदि आदि चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे। तो आप लोग चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।